अगर आप बैंक से लोन ले रखके हैं या कोई समान पर्चेस कर रखके हैं तो कैसे इंट्रेस्ट और इंस्टाल्मेट निकलता है आज आप इस वीटियो में जानेंगे बने रहें मेरे साथ चलिए स्टार्ट करते हैं हालो दोस्तों कैसे आप सब hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे मैं आपका अपना सुजय कुमार स्वागत करता हूँ अपने चैनल SK Excel ट्रिक पे मैं यहाँ पे किसी व्यक्ति का जो है नाम टाइप करता हूँ जैसे सुमीत सिंग कर देता हूँ यहाँ पे सुमीत सिंग ऊके principal amount मैं यहाँ पे 60,000 कर देता हूँ और interest rate 2% कर देता हूँ time of month मैं 3 months कर देता हूँ अब मुझे interest निकल ना है यानि कि 60,000 का 2% कि साब से तीं महीने का interest कितना होगा इकवल टू ब्रैकेट ओपिन किजे प्रिंसपल अमाउंट गुने इन्टरेस्ट गुने टाइम अप मांथ आब इसे ब्रैकेट क्लॉज किजे एंटर्पेस्ट किजे तो 60,000 का दो महिने का 2% के इसाब से तीन महिने का 2% के इसाब से जो है 3,600 रोपया इंट्रेस्ट बनता है अब इसका टोटल निकालना हो तो इसके लिए हम इकवल टू ब्रैकेट ओपेन करेंगे प्रिंस्पल अमाउंट प्लस इंट्रेस्ट अमाउंट और ब्रैकेट को टोटल अमाउंट जो है 63,600 रोपया हो रहे हैं अब मुझे इंस्टॉल्मेंट पे करना है तो इंस्टॉल्मेंट के लिए हमें क्या फर्मूला यूज़ करना होगा इकवल टू ब्रैकेट ओपेन कीज़े यहां पे आए हैं टोटल अमाउंट डिवाइड़ बाई टाइम आप मन्त तो टाइम आप मन्त में सब्पोजट मान लीज़े कि यहां पे 3 है मैं एंटरफेस करता हूँ तो ज़्यादा पे करना हो रहा है तो मैं यहां पे जो है तो मान लीज़े आपको बिल्कुल क्या करना होगा यहां पे डेटा सिर्ट टाइप कीजिए उस व्यक्ति का जिन्होंने लोन या इंस्ट्रॉल्मेंट ले रखा है और उसका अमाउंट यहां पे टाइप कीजिए परसेंटेज टाइप कीजिए और इंस्ट्रेश्ट अफ मंठ टाइप कीजिए और यहां पे इस फर्मूला को巧 royalty कीजिए और पेस्ट कर दीजिए तो आपका फर्मूला काम कर जाएगा इंस्ट्रेश्ट और इस्टॉल्मेंट दोनों निकल जाएगा अगर आपको ये फर्मूला और ट्रिक अच्छा लगा होगा अगर आपको ये फर्मूला अच्छा लगा होगा तो